Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी फॉरेस्ट गार्ड के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ और ये क्वेश्चंस आपके अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी लोग हमारे सेशन में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी STUDY WITH AIM के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं तो आपको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, भातखंडे संगीत महाविद्यालय किस जनपद में स्थित है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भातखंडे संगीत महाविद्यालय स्थित है अल्मोड़ा जनपद में। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और भातखंडे संगीत महाविद्यालय की स्थापना अल्मोड़ा में कब की गई थी? 1989 में। इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और यहाँ पर सभी प्रकार के शास्त्रीय गायन व नृत्यों की शिक्षा प्रदान की जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में साधुओं का शहर के नाम से जाना जाता है। तो देखिए उत्तराखंड राज्य में साधुओं का शहर के नाम से जाना जाता है ऋषिकेश को। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ऋषिकेश जो है ये देहरादून जनपद का एक उपनगर है और ऋषिकेश गंगा व चंद्रभागा नदी के संगम पर स्थित है। ये आपको याद रखना है, गंगा और चंद्रभागा नदी के संगम पर स्थित है ऋषिकेश। और केदारखंड में ऋषिकेश को क्या कहा गया है? कुब्जा मृग। कुब्जा मृग इसे कहा गया है केदारखंड में। और इसके अलावा याद रखें कि ऋषिकेश नगर पालिका कब बनी थी पूछा जा सकता है। उन्नीस सौ बावन ईस्वी को ऋषिकेश नगर पालिका बनी थी और अक्टूबर 2017 में ऋषिकेश नगर निगम बना था। और ऋषिकेश नगर निगम की प्रथम महापौर कौन थी ये पूछा जा सकता है। तो देखिए ऋषिकेश नगर निगम की प्रथम जो महापौर बनी ये बनी थी अनीता ममगाई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान ये स्थित है कहाँ पर आपका? मनीला में। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान मनीला फिलीपींस में स्थित है और इसकी स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1960 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मध्य प्रदेश में खेती की कृषि विधि झूम कृषि को डैश भी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए मध्य प्रदेश में खेती की कृषि विधि है जिसका नाम है झूम कृषि, और झूम कृषि को क्या कहा जाता है? दहिया भी कहा जाता है। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मध्य प्रदेश में खेती की कृषि विधि झूम कृषि को दहिया भी कहते हैं, और इसके अलावा यहाँ झूम कृषि को क्या कहा जाता है? इसके अलावा यहाँ देखिए झूम कृषि को वेवर, इसके अलावा दीपा आदि नामों से भी जाना जाता है। वेवर और दीपा आदि नामों से भी झूम कृषि को जाना जाता है, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद का गठन किस वर्ष किया गया? तो देखिए उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद का गठन वर्ष 2005 में किया गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड राज्य में नगरीय स्वायत्त प्रणाली की शुरुआत कब हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए उत्तराखंड राज्य में नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली जो है इसकी शुरुआत हुई थी वर्ष 1916 ईस्वी में। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड राज्य में नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली की शुरुआत वर्ष 1916 ईस्वी में हुई और वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में चौहत्तरवें, ध्यान दीजिएगा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा इन निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्राचीन काल में अस्कोट राजधानी थी। तो बताना है प्राचीन काल में अस्कोट किसकी राजधानी थी? काफ़ी महत्वपूर्ण ये आपका क्वेश्चन है। तो देखिए प्राचीन काल में अस्कोट जो, जो था ये कत्यूरी राजवंश, कत्यूरी राजवंश की राजधानी थी। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है? तो देखिए भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है ये बताना है। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए करेक्ट आंसर है आपका मुंबई। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। तो मुंबई शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है और देखिए यह माहिम बे नदी पर स्थित बांद्रा वर्ली या राजीव गांधी सी लिंक है और यह पुल अरब सागर के एक हिस्से को बांद्रा से जोड़ता है। और इसकी कुल लंबाई की बात करें तो इस पुल की कुल लंबाई कितनी है? 5600 मीटर। इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में 30 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए भारत में 30 जनवरी को मनाया जाता है किस दिवस के रूप में? शहीद दिवस के रूप में। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मधुबनी कला कहाँ प्रसिद्ध है? तो देखिए मधुबनी कला की बात करें तो ये कहाँ पर प्रसिद्ध है? ये आपके मिथिला में, इसको ध्यान रखेंगे, मिथिला में प्रसिद्ध है। तो मिथिला करेक्ट कर लीजिए, ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मधुबनी कला बिहार के मिथिला में प्रसिद्ध है और इसे मधुबनी चित्रकला अथवा मिथिला पेंटिंग कहा जाता है। और ये वर्तमान में बिहार राज्य के, ध्यान दीजिएगा, ये वर्तमान में बिहार राज्य के दरभंगा, पूर्णिया, सहरसा, मुजफ्फरपुर, मधुबनी तथा नेपाल के कुछ क्षेत्रों में प्रचलित है। और ये कपड़ों, दीवारों एवं कागज पर बनाई जाती है। और इस पेंटिंग के तहत देवी देवताओं के चित्र, सूर्य, चंद्रमा, पेड़ पौधे आदि के चित्र निर्मित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ईमेल प्राप्त करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उपयोग में आता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए ईमेल प्राप्त करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उपयोग में आता है? ये प्रोटोकॉल है आपका P O P three. Option fourth यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए ईमेल प्राप्त करने के लिए पी ओ पी थ्री नामक प्रोटोकॉल उपयोग में आता है और इसका पूरा नाम क्या है पी ओ पी थ्री का? देखिए इसका पूरा नाम है post office protocol version three P. तो ये आपको याद रखना है और ये हमें हमारे कंप्यूटर पर ईमेल मैसेज को डाउनलोड तथा प्राप्त करने की सुविधा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत की पहली महिला ओलंपिक खिताब विजेता कौन है? तो देखिए भारत की पहली महिला ओलंपिक खिताब विजेता है कर्णम मल्लेश्वरी। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर है। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सेशन आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। तो भारत की पहली महिला ओलंपिक खिताब विजेता है कर्णम मल्लेश्वरी, इसको ध्यान रखेंगे। और इन्होंने वर्ष 2000 में इन्होंने वर्ष 2000 के ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था और ये भारत की प्रमुख महिला भारोत्तोलक यानी कि वेट लिफ्टर हैं। और ये कहाँ से बिलोंग करती है? ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हैं, यानी कि आंध्र प्रदेश की ये रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड राज्य के प्रतीक चिन्ह में पर्वतों की संख्या कितनी है? तो देखिए उत्तराखंड राज्य के प्रतीक चिन्हों में पर्वतों की संख्या कितनी है? तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। उत्तराखंड के प्रतीक चिन्ह पर पवित्र गंगा नदी के प्रवाह के साथ तीन पर्वतों को दिखाया गया है। पर्वत चोटियों के बीच में भारत का राष्ट्रीय चिन्ह दर्शाया गया है। अगला क्वेश्चन है, एकीकृत औद्योगिक नीति 2008 के अंतर्गत उत्तरकाशी जनपद को किस श्रेणी में रखा गया है? तो देखिए एकीकृत औद्योगिक नीति 2008 के अंतर्गत उत्तरकाशी जनपद को रखा गया है श्रेणी ए में। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए एकीकृत औद्योगिक नीति 2008 के अंतर्गत उत्तरकाशी जनपद को श्रेणी ए में रखा गया है और यह नीति वर्ष 2008 में मुख्यमंत्री भुवन चंद्र खंडूरी द्वारा पेश की गई और इसका उद्देश्य राज्य के पहाड़ी व दूर दराज के क्षेत्रों में आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है, जहां औद्योगिक प्रक्रिया नहीं हो सकती। और इस नीति का लाभ वर्ष 2025 तक उपलब्ध होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में भारतीय प्रबंधन संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में भारतीय प्रबंधन संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? आपके काशीपुर में। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड में भारतीय प्रबंधन संस्थान काशीपुर जो कि उधम सिंह नगर में स्थित है, ये आपको याद रखना है। और सरकार द्वारा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित किया गया था, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सत्रिया शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए सत्रिया शास्त्रीय नृत्य ये संबंधित है आपके किस राज्य से? असम राज्य से। तो ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, सत्रिया शास्त्रीय नृत्य संबंधित है असम राज्य से। और देखिए यह आठ मुख्य भारतीय शास्त्रीय नृत्य परंपराओं में से एक है और इस नृत्य के संस्थापक कौन थे? देखिए इस नृत्य के संस्थापक संत श्रीमंता शंकरदेव इसके संस्थापक थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, केंद्रीय जीएसटी कानून को भारत के राष्ट्रपति ने कब सहमति प्रदान की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए केंद्रीय जीएसटी कानून को भारत के राष्ट्रपति ने सहमति प्रदान की थी 12 अप्रैल 2017 को। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जीएसटी, केंद्रीय जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर, केंद्रीय जीएसटी यानी वस्तु एवं सेवा कर कानून को भारत के राष्ट्रपति ने 12 अप्रैल 2017 को सहमति प्रदान की थी। सीमा शुल्क को छोड़कर केंद्रीय एवं राज्य स्तर की सभी वस्तुओं एवं सेवाओं के संदर्भ में अप्रत्यक्ष करों के स्थान पर 1 जुलाई 2017 से इसे लागू किया गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टिहरी बांध निर्माण कार्य किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो देखिए टिहरी बांध निर्माण कार्य जो है ये कब प्रारंभ किया गया? वर्ष 1978 में। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। टिहरी बांध का निर्माण कार्य वर्ष 1978 ईस्वी में उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग ने प्रारंभ किया था। और देखिए टिहरी बांध बनाने की स्वीकृति योजना आयोग द्वारा कब दी गई ये भी पूछा जा सकता है। तो वर्ष 1972 आप याद रखेंगे, वर्ष 1972 में टिहरी बांध बनाने की स्वीकृति योजना आयोग के द्वारा दी गई और टिहरी बांध बना है भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर। और टिहरी बांध एशिया का सबसे ऊंचा व दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा बांध है और इसकी ऊंचाई की बात करें तो 260.5 मीटर इसकी ऊंचाई है। और टिहरी बांध का जो कार्य है ये कब प्रारंभ हुआ? वर्ष 1978 में प्रारंभ हुआ और टिहरी परियोजना को राष्ट्र के गांव की संज्ञा दी गई है, ये आपको याद रखना है। और रूस के साथ टिहरी बांध निर्माण समझौता कब हुआ ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए रूस के साथ भी टिहरी बांध निर्माण समझौता हुआ था और कब हुआ था? 1986 में हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, स्वतंत्र भारत में पहली बार मुद्रा विमुद्रीकरण का प्रयास कब हुआ था? तो देखिए स्वतंत्र भारत में पहली बार मुद्रा विमुद्रीकरण का प्रयास हुआ था वर्ष 1978 ईस्वी में। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। स्वतंत्र भारत में पहली बार मुद्रा विमुद्रीकरण का प्रयास वर्ष 1978 में किया गया था। इसके तहत एक हज़ार, पाँच हज़ार और दस हज़ार के नोट चलन से बाहर कर दिए गए थे और इस समय मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे। और 8 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 500 और 1000 के नोटों का विमुद्रीकरण कर दिया था। इससे पूर्व वर्ष 1946 की अगर हम बात करें तो वर्ष 1946 में भी भारतीय मुद्रा का विमुद्रीकरण किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन से वंश ने भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया? तो देखिए भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया, ये वंश था राजपूत वंश। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए चेर, चोल और पांडे, चेर, चोल और पांडे दक्षिण भारत में शासन करने वाले प्रमुख राजवंश थे, जबकि राजपूत जो था ये उत्तर भारत का, ध्यान दीजिएगा राजपूत उत्तर भारत पर शासन करने वाला राजवंश था। इसमें चौहान, चहमान, परमार एवं चंदेल प्रमुख थे। तो ये आपको याद रखना है। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा इस सेशन को। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।